रूल नंबर 4 का एक और रूल देखते हैं और उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं रूल नंबर 5 की तरफ। रूल नंबर 4 में गाइस the percentage, याद रखिएगा the percentage, ये एज जो लगकर आएगा, परसेंट में अगर एज जुड़ गया, अगर परसेंट में एज जुड़ गया तो आपको इज लगाना है। Is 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 is. जैसे ही ये परसेंट में परसेंटेज जुड़ गया, वहां पे आपने सिंगुलर वर्ब का ही यूज करना है। याद रखना है, ये जो ऑफ है ना, ऑफ के पहले परसेंटेज, the percentage of, है ना, the percentage of good persons, इसके बाद कुछ भी हो, ऑफ के पहले अगर परसेंटेज यूज हो तो आपने इस इज का यानी सिंगुलर वर्ब का यूज करना है। होपफुली ये आपको समझ में आया होगा। अगेन मैं रिपीट करूं, परसेंटेज ऑफ के पहले परसेंटेज तो इज, अगर ऑफ के पहले अगर सिर्फ परसेंट हो, ऑफ के पहले सिर्फ परसेंट हो, याद रखना है, ऑफ के पहले सिर्फ परसेंट हो तो जो वर्ब होगा ना वो इस पे डिपेंड करेगा। अगर ये प्लूरल है तो ये भी प्लूरल, अगर ये सिंगुलर है नाउन तो ये भी सिंगुलर, अगर ये प्लूरल है तो वर्ब प्लूरल, अगर ये सिंगुलर है तो ये सिंगुलर, नाउन सिंगुलर है तो वर्ब सिंगुलर, नाउन प्लूरल है तो नाउन वर्ब प्लूरल। ये कौन सी स्थिति में, अगर ऑफ के पहले सिंपल परसेंट हो, 40%, 30%, 20%, ऑफ के पहले अगेन परसेंट हो सिर्फ, तो आपको इस पे ध्यान देना होगा, यहां वाले नाउन पे ध्यान देना होगा और उस हिसाब से वर्ब का यूज करना होगा। लेकिन गाइस अगर ऑफ के पहले परसेंटेज लगकर आए, परसेंटेज, तो फिर आपको आंख बंद करना है और वहां पे सिंगुलर वर्ब का यूज कर देना है। तो चलते हैं नेक्स्ट रूल की तरफ। Subject Verb Agreement के रूल नंबर 5 में आपका स्वागत है। रूल नंबर 5 कहता है कलेक्टिव नाउन। गाइस ऐसे नाउन जिनसे कलेक्शन का बोध होता हो, कलेक्शन जैसे टीम, इंडियन क्रिकेट टीम, अब उस कलेक्शन में 11 खिलाड़ी होते हैं और अगर बात की जाए इंडियन क्रिकेट टीम की तो वो एक टीम कहलाती है, है ना। फुटबॉल में कई सारे प्लेयर्स होते हैं गाइस, लेकिन कहा जाता है ना कि ब्राजीलियन टीम, यानी कि एक टीम आ रही है, it means वो एक कलेक्शन, ये एक लोगों का कलेक्शन है गाइस, जो कि एक यूनिट की तरह काम करता है। Indian army, the Indian army, यानी कि इंडियन आर्मी में तो लाखों सोल्जर्स हैं, लेकिन ये इंडियन आर्मी एक टीम की तरह काम करती है और भारत जैसे कंट्री को डिफेंड करती है। तो आपको भी ये ध्यान में रखना है, जहां से टीम का बोध हो, जहां से कई लोगों को एक समूह का बात हो, वहां पे आपको वर्ब सिंगुलर यूज करना है। कैसे, देखिए, अगर कलेक्टिव नाउन में जिसमें कलेक्शन हो, टीम हो या फिर सेट हो, सेट ऑफ 5 बुक्स, है ना, set of 5 books. Again band हो, आपने म्यूजिक बैंड देखा होगा जिसमें कई सारे लोग होते हैं, म्यूजिशियंस होते हैं, लेकिन बैंड तो एक ही होता है ना। हाँ, कई सारे बैंड्स हो सकते हैं अलग अलग, लेकिन बैंड में कई मेंबर्स होते हैं और उन मेंबर्स को मिलाकर एक बैंड बनता है। ये ध्यान में रखना है। बंच, गुच्छा, अंगूर का एक गुच्छा, कई सारे अंगूर मिलाकर एक गुच्छे का निर्माण करते हैं। बंच ऑफ कीज, कई सारे चाबियों को मिलाकर एक बंच बनता है। गाइस, अगर यहां पे कलेक्टिव नाउन की बात की जाए तो वहां पे आपने सिंगुलर वर्ब यूज करना है, यानी कि जो वर्ब होगा वो सिंगुलर होगा। जैसे अ टीम, गाइस यहां पे एक टीम है, जैसे ही आपको ये कलेक्टिव नाउन दिखे आपको आंख बंद करके सिंगुलर वाला verb has a team of players, आपको यहां से डिविएट नहीं होना है कि प्लेयर्स तो कई सारे होते हैं तो मैं have use कर देता हूं, वो रॉन्ग होगा। टीम के हिसाब से a team of players, a team of के बाद कुछ भी हो प्लेयर हैज यूज करना है। Set, set again set of books, set of books के साथ आपने सिंगुलर वर्ब यूज करना है। बैंड, बैंड है ना, अ बैंड ऑफ म्यूजिशियंस, एक बैंड है, है ना, एक बैंड है, तो यहां पे आपने हैज का यूज किया। अगेन बंच गाइस, बंच का मतलब गुच्छा, गुच्छा, और यहां पे सिंगुलर। फॉक मतलब एक समूह है ना, जो कि किसका है, भेड़ों का है, और वो खेतों में चर रहा है, घास खा रहा है, तो आप वहां पे इज का प्रयोग करेंगे। तो कलेक्टिव नाउन में आपको ध्यान रखना है सिंगुलर वर्ब का यूज करना है। चलते हैं अगले रूल की तरफ। तो चलते हैं Subject Verb Agreement का next rule, rule number 6। Guys, इस रूल नंबर 6 को एक्सप्लेन करने से पहले मैं ये चाहता हूं कि आप इन दोनों एग्जाम्पल्स को जरा पढ़िए, एग्जाम्पल नंबर 1 और एग्जाम्पल नंबर 2। एग्जाम्पल नंबर 1 में है कि government have made their decision, है ना, और नीचे लिखा है government has made its decision. अब आपने ये डिसीजन लेना है कि इन दोनों में से सही कौन सा है, ये वाला सही है या फिर ये वाला सही है। अगेन नीचे example number 2, the jury was divided in its opinion, the jury was divided in its opinion, और नेक्स्ट जो है the jury were divided in their opinion. तो आपने ये डिसाइड करना है कि क्या ये सही है या फिर ये सही है।
एग्जाम्पल नंबर 1 में आपने अपना हो सकता है डिसीजन बना लिया हो कि इनमें से क्या सही है और इनमें से क्या सही है। अब चलते हैं रूल की तरफ, इसको मैं बाद में एक्सप्लेन करूंगा। रूल कहता है ये guys, government, board, staff, committee, company, public, jury, ये ऐसे सब्जेक्ट्स हैं या ऐसे वर्ड्स हैं, ऐसे नाउन्स हैं जो कि सिंगुलर और प्लूरल दोनों में ही यूज होते हैं। ये दो धारी तलवार हैं गाइस, ये सिंगुलर भी हैं प्लूरल भी हैं। और अगर आप इसका सिंगुलर के साथ यूज करते हैं, सिंगुलर रूप में यूज करते हैं, तो पूरे वाक्य के अंत तक सिंगुलर ही होना चाहिए। और अगर आप इसको प्लूरल के रूप में यूज करना चाहते हैं तो पूरे वाक्य के अंत तक, सेंटेंस के अंत तक प्लूरल ही होना चाहिए। और इस वाले पैटर्न को, इस वाले रूल को आप वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कीजिए, क्योंकि यूजुअली देखा जाता है, मैंने जब एग्जाम दिया था या फिर मैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन उठाऊं तो ये वाला क्वेश्चन मिल ही जाता है, है ना। तो आपने ध्यान से गवर्नमेंट, अगर आप गवर्नमेंट प्लूरल के रूप में यूज कर रहे हैं, have, HAVE, have made their, इन लोगों ने अपना डिसीजन ले लिया है। अगर आपने गवर्नमेंट के साथ हैज यूज कर दिया है, यानी सिंगुलर इसको बना दिया है, जो कि गलत नहीं है, जो कि गलत नहीं है, मेड it's decision, ये दोनों ही सही है, बोथ are correct. और एसएससी आपको कैसे देगी या कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में कैसे आएगा, गवर्नमेंट have made, ये वाला इट्स उठाकर यहां रख देंगे, it's decision, यानी कि इसको प्लूरल यहां पे सिंगुलर कर देंगे डिसीजन, और आपको दे देंगे, आप फंस जाएंगे। अगर आपने ये रूल नहीं पढ़ा है आप सीधा फंस जाएंगे। याद रखना है, देयर का मतलब प्लूरल, it's का मतलब सिंगुलर। अगर यहाँ पे हैज जो कि सिंगुलर है तो फिर यहाँ पे इट्स, अगर यहाँ पे हैव जो कि प्लूरल है तो फिर यहाँ पे भी प्लूरल का ही यूज होगा। बहुत ही ध्यान से, और ये वाला क्वेश्चन तो आ ही जाता है, आता ही आता है, तो आपने ये ध्यान से। अगेन the jury, jury का मतलब ग्रुप ऑफ जजेस। जज लोग जब बैठते हैं तो किसी पे फैसला सुनाते हैं तो उसमें एक जज नहीं होता है, उसमें कई जजेस होते हैं। आपने देखा होगा डांस इंडिया डांस, उसमें कई जजेस बैठते हैं ना, 3-4 बैठते हैं। तो उसी तरह से जो ग्रुप हुआ जज का उसको ज्यूरी बोलते हैं। तो the jury वाज, है ना, the jury was, singular use किया हमने, डिवाइडेड इन it's, singular के साथ हमने it's use कर दिया, और जैसे ही हमने plural the jury were divided in their decision, यहाँ पे there use कर दिया। तो आपको बहुत ही ध्यान रखना है, ये पहली बात ध्यान रखना है कि government, board, staff, committee, company, public और ज्यूरी ये सिंगुलर और प्लूरल दोनों में ही यूज होते हैं। दूसरा बात का ये ध्यान में रखना है कि जब सिंगुलर यूज करें तो थ्रू आउट सेंटेंस के आखिरी तक सिंगुलर ही यूज कीजिए। कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स आपको सिंगुलर यूज करके लास्ट में प्लूरल बना देगी, there use कर देगी। ये ध्यान में रखना है, आपने गलती नहीं करना है। आपके लिए ही जाल बिछाए जाएंगे एसएससी जैसे एग्जाम्स में या फिर कॉम्पिटिटिव जैसे एग्जाम्स में। वहां पे फंसना मना है, जो नहीं फंसता है या कम फंसता है वो सेलेक्ट हो जाता है, है ना। चलते हैं गाइज नेक्स्ट।